हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है Abdul और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले PGCIL की तरफ से अपडेट है, PowerGrid Corporation of India Limited की तरफ से पीएसयू है और फाइनल ईयर यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। वीडियो को एंड तक जरूर से देखना और अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं जानता हूं आप में से बहुत सारे कुछ और सुनने के लिए आए हो, तो उसके लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दी है, आप यहां पे क्लिक करके देख सकते हो। अगर हम बात करते हैं PGCIL के नोटिफिकेशन के बारे में, तो इसको यहाँ पे इन्होंने कंटिन्यू किया हुआ है और रीओपन किया हुआ है जो लोगों ने अप्लाई नहीं किया था या फिर मिस कर गए थे। यहाँ पे सबसे पहले eligibility criteria and qualification की बात करें तो इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सिविल से आपने अगर इंजीनियरिंग किया हुआ है या कर रहे हो, फाइनल ईयर में हो, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। Executive Trainee की पोस्ट है और अगर आपका सिलेक्शन होता है तो सैलरी बहुत अच्छी है, आपका यहाँ पे करियर सेट हो जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज एलिजिबिलिटी में, अगर आपने गेट 2021 का पेपर दिया हुआ है, आपका रैंक डिसेंट है, मार्क्स अच्छे हैं, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अप्लाई जरूर से कीजिए। Executive Trainee की पोस्ट है तो भाई आपके लिए बहुत अच्छा मौका है अगर रैंक अच्छा है, बाकी ऐसे ही मत अप्लाई कर देना। 2021 गेट वालों के लिए अच्छा मौका है। यहाँ पे इन्होंने 2021 के पेपर्स का कहा है कि अगर आपने डबल ई, ई सी और सी ई पेपर दिया हुआ है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, यही पेपर वाले अलाउड है। ब्रांचेस की बात करें तो इन्होंने प्रीवियस नोटिफिकेशन में बता दिया था कि कौन सी कौन सी ब्रांचेस है, भाई सब ब्रांचेस भी इन्होंने बता दी थी, तो उसका स्क्रीनशॉट मैं आपको डिस्प्ले कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे अगर बात करते हैं कि भाई सिलेक्शन प्रोसीजर, एज लिमिट जो है बेसिक 28 इयर्स और यहाँ पे हर किसी को जो एक्सटेंशन मिलता है कैटेगरी वाइज वो तो मिल ही जाएगा। ना यहाँ पे बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर, तो सिलेक्शन प्रोसीजर प्योरली आपके गेट 2021 के मार्क्स के हिसाब से होगा और 85% काउंट उसी में से किया जाएगा। 3% ग्रुप डिस्कशन एंड 12% आपका पर्सनल इंटरव्यू, टोटल यहाँ पे 100%। और अगर आप अनरिजर्व्ड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो तो आपको इंटरव्यू में 40% लाना जरूरी है, ये इन्होंने पहले से ही बता दिया है। यहाँ पे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं फीस की। फीस यहाँ पे है, एस सी एस टी से बिलोंग करते हो, डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हो तो आपको यहाँ पे फीस पे करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी से हो, ओबीसी से हो तो आपको फीस पे करनी है। फाइव हंड्रेड रुपीज इन्होंने फीस रखी हुई है और आपको अपना गेट 2021 का एडमिट कार्ड रखना होगा अपलोड करते वक्त। यहाँ पे अगर आपने गेट 2021 दिया हुआ है तो सच में बढ़िया मौका है। अगर आप मिस कर गए थे तब सोच रहे थे कि भाई रिजल्ट क्या आएगा, उस बेसिस पे अप्लाई नहीं किया था, तो अभी आप अप्लाई कर सकते हो। इसको यहाँ पे इन्होंने ओपन किया हुआ है और इसकी जो लास्ट डेट अगर मैं आपको बताऊं तो लास्ट डेट फिफ्टींथ अप्रैल है, तब तक आप अप्लाई कर सकते हो।
सैलरी की अगर बात करो तो 60,000 से आपकी यहाँ पे बेसिक पे होगी, बाकी चीजें अलग, मतलब समझ लो तो बहुत अच्छी जॉब है। और यहाँ पे सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड इन्होंने दिया हुआ है 5 लाख का जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए और 2.5 लाख का एससी एसटी वालों के लिए। आपको यहाँ पे 3 साल मिनिमम तो काम करना ही होगा। Executive Trainee की पोस्ट है तो काफी बढ़िया है, आपके 3 साल कैसे निकल जाएंगे आपको पता नहीं चलेगा। एक पीएसयू में काम करने का मौका मिलेगा। सो ये कोई बड़ी बात नहीं है। वैसे सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड में 5 लाख रुपए आपको पे नहीं करने, बस साइन करना है। अगर आप इससे पहले छोड़ते हो तब आपको पे करना है, अदरवाइज पे नहीं करना है, ठीक है। ये एक थोड़ा छोटा सा मिथ था, काफी सारे क्वेश्चंस आते हैं। फाइनल ईयर में हो, रिजल्ट है अच्छा है तो अप्लाई कर दीजिए। और यहाँ पे एक और चीज़, अगर यहाँ पे मिस कर दिया हूँ तो vacancy details, number of vacancies, तो भाई इलेक्ट्रिकल में 20, इलेक्ट्रॉनिक्स में 10 एंड सिविल में 10 वैकेंसीज है। सो उसका स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। 26th बैच है Executive Trainee का, अप्लाई करने की लिंक और सारी नोटिफिकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया था, डीएसआरवीएस की वीडियो मैं बना चुका हूँ, उसका क्लैरिफिकेशन दे चुका हूँ, वो अपडेट एक्चुअली क्या है सारी चीज़ें मैं डिस्कस कर चुका हूँ, आप देख सकते हो, सारी चीज़ें मैंने समझाई हुई है। और वीडियोस आपको पसंद आती है इस चैनल पे तो लाइक जरूर से कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। बने रहिए इस चैनल पे, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।